नमस्कार, NATION24 में आपका स्वागत है। मैं नीरज। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की तैयारियां पूरी हो चुकी है, अधिसूचना जारी हो चुकी है, तारीखें तय हो चुकी है और वर्तमान जिला परिषद मुखिया प्रत्याशी प्रतिनिधि जो है अपने क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं, अपने पंचायत, अपने प्रखंड का दौरा कर रहे हैं, लगातार लोगों के बीच जाके अपनी दावे और वादे पेश कर रहे हैं, उनसे मिल रहे हैं, उनकी समस्याओं को सुन रहे हैं और जो योजनाएं हैं धरातल पर उतारने की कोशिश कर रहे हैं, जो योजनाएं उतरी हुई है उसे जल्द से जल्द पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। पर इसमें एक बानगी भी क्या है, जब हम ग्राउंड रिपोर्टिंग करते हैं और हम जनता के बीच जब जाते हैं तो बहुत सारी चीज़ें सामने आती है, खुल के सामने आती है कि ये काम नहीं हुआ है, ये विकास नहीं हुआ है, ये योजनाएँ ज़मीन पर नहीं उतरी है, इतने पैसों की बंदरबांट हुई है, इतने कागजों पर खेल हुए, इन सारी चीज़ों की समस्या और ये सारी चीज़ें सामने आती है और प्रत्यक्ष और प्रत्यक्ष रूप से। इसी क्रम में पर NATION24 की टीम जो है लगातार पूरे बिहार के पंचायत के दौरे में और हर पंचायत में जाके जिला परिषद के कार्यों को, मुखिया के कार्यों को देख रही है, समझ रही है और अपने माध्यम से आला अधिकारियों से लेकर माननीय मुख्यमंत्री तक पहुंचा रही है और दिखा रही है और बता रही है कि कितना काम, कितना विकास हुआ है उनके पर, उनके बिहार राज्य में, उनके जिला में, उनके प्रखंड में, उनके पंचायत में। इसी क्रम में अभी हम फतुहा के दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में मौजूद हुए हैं और हमारे साथ मौजूद हुए हैं सुधीर कुमार यादव जी, जो यहाँ के वर्तमान जिला पार्षद हैं। आइए अभी हम इनसे मिलते हैं और इनसे बात करते हैं। ये भी लगातार दौरा कर रहे हैं, चूँकि चुनाव का समय है, लगातार दौरा कर रहे हैं, पर अपने व्यस्त समय से समय निकाले हैं हमारे लिए और हमारे साथ मुखातिब हुए हैं और हमसे बात कर रहे हैं अपने वर्तमान कार्यों को लेके और प्रत्याशी के तौर पे, चूँकि चुनाव का घोषणा हो चुका है तो अब प्रत्याशी के तौर पे लगातार जनता के बीच जा रहे हैं। इन सारे चीज़ों पे अभी हम इनसे रूबरू होने जा रहे हैं और चर्चा और परिचर्चा करने जा रहे हैं, कितना काम, कितना विकास वर्तमान रह के और कौन सी वो मुद्दे होंगे जिनको लेकर ये प्रत्याशी बन के जो है जनता के बीच जा रहे हैं। NATION24 में आपको आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद है।
धन्यवाद।
मेरा जी, मेरा पहला सवाल है, 2016 से 2021 तक जिला पार्षद के तौर पे वर्तमान कार्यरत रहे हैं, कितना काम और कितना विकास कर पाए?
न्यूज़ 24 जो सरकार से योजना मिली है उसको हम धरातल पर करने का काम किया है, चाहे वह मोमिनपुर पंचायत हो, चाहे वो जैतिया हो, चाहे कोल्हर पंचायत हो, चाहे गौरीपुंदा पंचायत हो, माने मोहिदीनपुर पंचायत हो, पीताम्बरपुर पंचायत हो, मानसिंह पंचायत हो, मसाढ़ी पंचायत हो, हर जगह लगभग जो सरकार के द्वारा जो मिला है राशि, हमने उसको काम किया है। आप यहाँ पर बैठे हुए अभी मोमिनपुर पंचायत के बुद्धू चक गांव में बैठे हुए हैं और जिस जगह पे बैठे हुए हैं तो यह जो रोड जो है आज नहीं, यह बहुत सदियों पुरानी ये था, जर्जर स्थिति में था और कोई शायद पूर्व के विधायक शायद बनाए थे, राम जयपाल बाबू या बुद्धदेव बाबू जो लोग कहते हैं यहाँ के लोग, उसके बाद नहीं बना था। लेकिन जब जिला परिषद लोगों ने मुझे जिताने का काम किए और विश्वास करके बनाए और जिताए तो हमने भी खड़ा उतरे जनता के साथ मैंने काम किया और अभी जो भी सरकार के द्वारा जो मिला राशि, हमने उसको काम किया है।
जनता के बीच आप जा रहे हैं, लगातार दौरा कर रहे हैं सुबह से शाम तक अपने क्षेत्र में, कितना रिस्पांस मिल रहा है जनता का, कितना स्नेह और प्यार मिल रहा है और जनता का आगाज क्या है?
देखिए, ऐसा है कि हम जब जिला पार्षद नहीं थे, फिर भी हमारा जनता से लगाव था और पहले भी हम सुख दुख में हर समय हम लोगों से मिलते जुलते रहते हैं। आज चुनाव है, हम सिर्फ आके यहाँ पर जो है अपना एक के बारी अपना लोगों से मिलजुल रहे हैं और लोग जो है अपार जन समर्थन मिल रहा है। इसके पहले हम तेईस सौ मत से चुनाव जीते हैं और जिस तरह से लोगों का प्यार और स्नेह मिल रहा है तो लगता है कि हम इस बार लगभग सात आठ हज़ार वोट से चुनाव जीतना चाहिए। जो जनता के हम आठों पंचायत में घूमे हैं और जो प्यार मिल रहा है, बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है।
लगभग लगभग आठ पंचायत है आपके पास जिस जिससे जिससे आपके वोटर्स होंगे जो आपको वोट करेंगे और आपको जिताने का काम किए हैं और शायद करेंगे, क्योंकि आपने अधिकार विकास किया होगा। मुझे एक बताइए, जाति धर्म विकास में से कौन सा वो अहम है जिसको लेके एक प्रत्याशी को, एक जनता को चलना चाहिए, और वो जाति होगा, धर्म होगा या विकास होगा?
देखिए, हम जातिवाद में हम विश्वास नहीं करते हैं, हम विकास में भी विश्वास करते हैं। जो पहले के जो पूर्व के जो जिला परिषद थे, अब कौन एक, कई 2001 में जो लागू हुआ पंचायती राज, तो उन लोगों ने क्या क्या किया नहीं किया, लेकिन कहीं भी बोर्ड देखते हैं कि बोर्ड नहीं है, लेकिन हमने जो काम किया, विकास किया है, तो हम विकास के मुद्दे पर हम चुनाव लड़ रहे हैं। और पहले भी विकास की बात हम करते थे। कई ऐसा फतवा के जो मुद्दा है, जो ज्वलंत मुद्दा था, हम उसको बराबर रखे हैं और राज्य सरकार और केंद्र सरकार से बराबर हम मांग करते रहे हैं। कई ऐसा हमने आंदोलन भी किया है। फतवा का अनुमंडल बनाने के लिए मैंने मांग किया, 2001 में मांग किया, 2001 से मांग फतवा इस्लामपुर रेलवे जो रेलवे लाइन है, हमने उसमें दो गोकुल नगर हॉल्ट और नयका रोड हॉल्ट के लिए राज्य केंद्र सरकार से मैंने मांग किया था। और उसमें जो है माननीय जो बिहार के मुखिया हैं नीतीश कुमार जी, वो रेल मंत्री थे, हमने आंदोलन किया और नीतीश जी ने कहा कि मैं भी फतवा बढ़ैया टाल योजना को मैंने आंदोलन किया करता था, आपने किया है, तो उन्होंने दो गो हॉल्ट देने का काम किया है। वह कोई ऐसा जाति विशेष का नहीं है, हॉल्ट सबका होता है। आज रोड है तो विकास है, हर लोग जाते हैं। जो लोग, बहुत सारे लोग लड़ते हैं कि हम जात के नाम पर लड़ते हैं, हम गांव के नाम पर लड़ते हैं, हम जमात के नाम पर लड़ते हैं, हम समाज के नाम पर लड़ते हैं, हम विकास के नाम पर लड़ते हैं।
आप विकास के नाम पे?
हाँ, विकास के नाम पर लड़ते हैं।
चलिए, तो अब योजनाओं पे आते हैं। विकास योजनाएं जो आई है सरकार की, वो विकास के लिए आई है, तो कौन कौन सी योजनाओं पे आपने बेहतर कार्य किया और उसे ज़मीन पर उतारा जिसका फ़ायदा जो है यहाँ के ग्रामीण और यहाँ की जनता को मिली?
देखिए, नली गली के काम किए हैं और सड़क बनवाए हैं और और नाला है, कहीं पर गली है, इस तरह का काम करवाए हैं, ईंट सोलिंग करवाए हैं, ये काम किए हैं।
और जेठिया नाम एक और मसाढ़ी पंचायत जो आप बता रहे हैं, उसमें जल नल योजना में थोड़ा बहुत काम बाकी रह गया है और वहाँ पे जो है समस्या रही है पानी को लेकर।
देखिए, जल नल योजना जिला परिषद के नहीं है, वो जिला परिषद का जो कार्य योजना में जो हम लोगों को जो दिया गया था कि आपको रोड बनाना है, आपको संपर्क पथ को जोड़ना है, तो हम उसको जोड़ने का काम किया है, नाला बनवाया है, आपको ईंट सोलिंग करवाया है, रोड बनवाया है, गली को ढलाई करवाया है। हमारे योजना में वो नहीं था कि जल नल योजना, जल नल योजना वार्ड सदस्य के है।
नहीं, आपने अभी जल नल की चर्चा की थी, इसलिए मैंने ये सवाल आपसे किया।
देखिए, जल नल की हमारा नहीं है। जल नल के यदि सात निश्चय में वो आया था तो फिर जो है उसको ये किया गया सरकार के द्वारा कि जिला परिषद के द्वारा नहीं किया जाएगा, ये वार्ड सदस्य के द्वारा किया जाएगा, तो इसलिए हम उस पर तो नहीं कुछ कह सकते हैं।
अवार्ड
अधूरा है, हम भी जानते हैं कि जैतिया पंचायत में आप गए हैं, आपको भी मालूम है, और हम तीन सौ पैंसठ दिन, हम तीन सौ पैंसठ दिन घूमते रहते हैं जी।
जी।
हमारा जनता का क्या सुख है, क्या दुख है, हम सब देखते हैं।
चलिए, ईटा सोलिंग से लेके ये सारे काम आपने किए, क्या मनरेगा में भी आपने?
देखिए, मनरेगा के हम लोगों को नहीं दिया गया है। मनरेगा के लिए चिट्ठी आया था, लेकिन वह जो है अभी तक राज्य सरकार से या केंद्र सरकार से या जो डीडीसी साहब हैं उनके द्वारा हम लोग को कोई पत्र नहीं मिला है, उसके द्वारा हम लोग कोई काम नहीं किए हैं।
चलिए, अब ये बताइए, चुनाव नज़दीक है, अधिसूचना जारी है, आप भी चुनाव दौरा कर रहे हैं, इस बार कौन से कौन से मुद्दा होंगे जिसको लेकर आप जनता के बीच जा रहे हैं?
देखिए, हम तो विकास के मुद्दा लेके जाएंगे। अभी अभी इस गांव में अभी घूम रहे थे तो अभी बहुत सा जो है ईंट सोलिंग है, नाला नहीं बना हुआ है। लोग अभी कह रहे थे कि आप जो है, आप लोग इतना जिला परिषद के लोग जानते नहीं हैं, मुखिया को लोग जानते हैं। कहते हैं मुखिया जी जे अथिया न बनैल हूँ, ईंट सोलिंगवा है, नलवा न बनैल हूँ और ढलैया न कैल हूँ। हम के हम मुखिया जी न हिलै आ न हम अथी हिलै, वार्ड सदस्य हिलै, हम जिला पार्षद हिलै। हम जिला पार्षद में जे बनलै हम काम कैली खे। जी।
चलिए, तो जिला पार्षद के काम अलग है, मुखिया जी के काम अलग है, लेकिन लोग मुखिया जी पे ही करते हैं वार कि मुखिया जी काम नहीं किए।
हाँ, मुख देखिए, कहीं भी जाइएगा पत्रकार महोदय जी, कहीं भी जाइएगा तो यदि हम लोग भी यदि कोई पार्टी फंक्शन में गए, शादी ब्याह में गए, तो हम लोग से पहले कुर्सी, हम लोगों से पहले कुर्सी जो है, हम लोगों से पहले कुर्सी मुखिया जी को मिलता है। मुखिया जी आइए आइए आइए। जिला परिषद जो है, जैसे साइलेंट होता ना, जैसे कमिश्नर डी डीएम साहब का ज़्यादा पावर है, कमिश्नर साहब का ज़्यादा पावर है, लेकिन ज़्यादा होता है कि डीएम साहब आ गए, डीएम साहब आ गए, तो डीएम साहब के, लेकिन कमिश्नर साहब के तो वही बात हमारा है कि लोग मुखिया जी हर गांव की बात करते हैं। पूरे बिहार में आप दौरा किए हैं, आपके न्यूज़ जो है, NATION NEWS जो है आपका जो है पूरे बिहार में आप दौरा किए हैं, देखे होंगे। पहले प्राथमिकता, पहले कुर्सी, पहले नाम मुखिया जी के नाम आता। आइए आइए मुखिया जी, आइए आइए, बैठिए बैठिए बैठिए। जिला परिषद को जो है लोग, अब पंचायत समिति को जो है लोग उतना नहीं पब्लिक में ये है कि जिला परिषद कौन है क्या है। ये जिला परिषद की ताकत है, लेकिन हम तो मांग करते हैं, यदि ये बात सवाल आपने किया तो हम मांग करेंगे केंद्र सरकार और राज्य सरकार से कि जिला परिषद को भी जिस तरह से माननीय विधायक, माननीय विधान पार्षद को आप जो है तीन करोड़ रुपया आपने फिक्स किया है, उसी तरह से जिला परिषद को भी एक विधानसभा में चार जिला पार्षद होते हैं।
पर ताकत तो जिला परिषद का ज़्यादा है।
तो हम राज्य सरकार और केंद्र सरकार से NATION NEWS के माध्यम से मांग करते हैं कि इसको भी फिक्स कर दिया जाए, कम से कम तो पचास लाख रुपया प्रतिवर्ष दिया जाए और इनका अपना अनुशंसा करने का जो है अपना अधिकार दिया जाए।
चलिए, ये बहुत सही जानकारी हमारे माध्यम से आप तक पहुंच रहा है, सरकार तक पहुंच रही है और माननीय मुख्यमंत्री तक भी पहुंच रही है कि मुखिया जी का रोल पंचायत तक होता है और जो जिला परिषद होते हैं उनके पास सात आठ नौ इसी के करीब पंचायत होता है। एक बहुत बड़ा क्षेत्र होता है जिसमें इनको सारा कार्य करना होता है। सोलिंग है, पक्कीकरण है, बहुत सारी योजनाएँ हैं सरकार की जिसके इनके देख रेख हो रहा है, पर ये साइलेंट होते हैं, ये छुपे होते हैं, ये सामने नहीं आ पाते हैं। ज़्यादा रोल मुखिया जी का ही नज़र आता है, जबकि मुखिया सिर्फ एक पंचायत होते हैं और जिला परिषद होता है। तो इनका मांग भी लगता है कि जायज़ है कि इनको इसको एक विधायक तर्ज के तौर पे इनको देखा जाए और उस स्तर पे इनको भी विकास के लिए फंड जो है रिलीज़ किया जाए, जिससे कि ये बेहतर ढंग से जो है उसको विकास कर पाए और हर योजनाओं को जो है ज़मीन पर उतार पाए और उसे लागू कर पाए। लगता क्या है सरकार की नज़र किधर होती है?
देखिए, सरकार की नज़र नहीं होती है, लोग वहाँ पे अब सरकार हर जगह क्या करेंगे। अब हम जिला पार्षद हैं तो हम आठ पंचायत में जब तक पंचायत के हमारे जो जनता है या जो हमारे कार्यकर्ता हैं, जो सहयोगी हैं, वो नहीं बताएंगे कि सुधीर जी मोमिनपुर पंचायत में बुद्धचक में ये है ये है, तो हम कैसे जानकारी होगा। तो लोग वहाँ तक जो है, जो सरकारी तंत्र है, जो माननीय मुख्यमंत्री जी को और प्रधानमंत्री जी को जो है ये बात को नहीं पहुंचाते हैं, अवगत नहीं करवाते हैं, जिससे जो है वह अनभिज्ञ रहते हैं, उनकी जानकारी में कमी होती है। हम इसलिए कहेंगे कि अधिकारी लोग जो है इस बात को पहुंचाना चाहिए कि जिला परिषद को जो है यह लोग कहते हैं कि मिनी विधायक हैं, मिनी विधायक हैं भैया, लेकिन हमारा कोई पावर नहीं है। मुखिया जी के पावर क्या होता है कि वो अपना जो है ग्राम सेवक और वार्ड सभा कर लिए और अब मुखिया जी चेक काट दिए, कर दिए। लेकिन हमारा जो योजना जो होगा, अब यहाँ पर मांग कर देंगे कि सुधीर जी ये नली गली बनना चाहिए, लेकिन हम चाह के भी हम नहीं कर सकते हैं, हम वादा नहीं कर सकते हैं। इसलिए कि जब हमारा तीन महीना पर जो बैठक होगी जिला परिषद के, उस जिला परिषद के बैठक में हम इस योजना को जो है वहाँ पर हम रखेंगे और तब वहाँ से पारित होगा, तब हमारा जो है वो स्वीकृति जो है उसको प्रदान मिलेगी। और मुखिया जी के है कि जो भी मुखिया हो पूरे बिहार के या पूरे देश के, जो जाते हैं वार्ड सभा कर लिए और वार्ड सभा कर लिए, वहाँ योजना को पारित कर लिए, लेकिन हमारा सीधे जो है उस योजना को तीन महीना पर बैठक करना पड़ता है। और वह जो है जिला परिषद के जो अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष बुला सकते हैं कि बैठक, ना कि कोई जिला परिषद के सदस्य बुला सकते हैं। तो हम लोग कहीं ना कहीं बांधे हुए हैं, इसलिए हम राज्य सरकार और केंद्र सरकार से आप न्यूज नेशन के माध्यम से, नेशन NATION NEWS24 के माध्यम से हम मांग करना चाहते हैं कि इसका भी जो जिला परिषद का अधिकार स्वतंत्र किया जाए और कम से कम तो है पचहत्तर लाख रुपया और नहीं तो मिनिमम जो है पचास लाख रुपया जो है इसको फिक्स किया जाए।
नेशन ट्वेंटी फोर
इसलिए कि विधायक जी के तीन करोड़ है तो हम लोग को होना चाहिए।
चलिए मांगे जी।
अब रह गई एक आपने पहले सवाल किया था मनरेगा की बात।
जी।
देखिए पूरे बिहार की बात है और पूरे देश की बात है, ये पंचायत चुनाव है, जिला पार्षद है, छोटी मुंह बड़ी बात नहीं करना चाहिए। लेकिन हम इस पर माननीय प्रधानमंत्री जी को अवगत करवाना चाहेंगे आपके NATION24 के माध्यम से कि जो मनरेगा है या मनरेगा सिर्फ पेन और पेपर पर है, और नहीं तो आप जब मनरेगा का काम होगा तो आप आइए उस समय में और उस समय देखिए खाई को जो है लोग छील देते हैं और छील के पैसा निकल जाता है। और ख़ास खास आदमी जैसे हमको दस बीस आदमी जो है उसका मनरेगा कार्ड बनाए, जॉब कार्ड बनाए हुए हैं और उसका काम नहीं। हम तो पूछना चाहते हैं माननीय प्रधानमंत्री जी से, मैं बिहार के मुखिया मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहते हैं कि एक मन आप जो कहते हैं कि एक दिन में अस्सी मन मिट्टी काटना और अस्सी मन मिट्टी अलंग पर बिकना, ये संभव नहीं है, कोई नहीं बिक सकता है। हम तो लगता है कि दस डेलिया भी बिकेंगे तो मुख्यमंत्री जी या प्रधानमंत्री जी हाँफ जाएंगे। और जिसको कहते हैं कि अस्सी मन काटने के लिए आप कहते हैं कि अस्सी मन मिट्टी काटो और अस्सी मन मिट्टी बीगो, तो हो सकता है। और उसका पहले था जब दो हज़ार सोलह में जिला परिषद जब चुनाव जीते और गए वहाँ तो एक सौ सतहत्तर रुपया पचास पैसा था, अभी बढ़ के लगता है एक सौ चौरानवे रुपये कुछ पैसा हो गया। बताइए एक सौ चौरानवे रुपया, आप बताइए एक सौ चौरानवे रुपया में कोई एक अस्सी मन मट्टी, तो सरकारें चाहता है कि हमारा काम अधूरा हो, इसलिए मनरेगा जो काम है, आप कहते हैं कि मजदूर पलायन नहीं हो, लेकिन भैया मजदूर पलायन तो होता है, आप तो काम तो देते नहीं हैं, काम झूठ मूठ के दिए लोग हमरे जैसे, अब जैसे हम ही जिला परिषद हैं, मनरेगा काम मिल जाता।
एक सौ चौरानवे रुपये।
आप बताइए क्या करते हैं। अब यही बात बोलेंगे हम टीवी के माध्यम से, आपके माध्यम से न्यूज़ पर, तो कहें कि इतना चुनौती देते हैं, तो चुनौती देना है ना, जो जायज़ बात है। आप जाके कहीं भी आप आम लोगों से भी मिलिए, हम छोड़ दीजिए जनप्रतिनिधि को, आम जनता से इस पर मनरेगा की बात कीजिए, तो मनरेगा पर भैया वहाँ जो है सही नहीं होता है।
देखिए, हम लगातार चल रहे हैं पूरे पंचायत में 500 से ऊपर पंचायत हम घूम चुके हैं और हर जगह मनरेगा पे एक सवाल उठता है कि उनका रेट एक सौ चौरानवे रुपये, जो सरकारी दर एक सौ चौरानवे रुपये है और मार्केट रेट जो है तीन सौ से साढ़े तीन सौ रुपये है, तो आखिर एक मजदूर जो है कैसे जो है उसको चला सकेगा और कैसे उसको काम कर सकेगा और कैसे अपना जीवन यापन कर सकेगा। हमने हमेशा आग्रह किया है, मुखिया जी के द्वारा भी आग्रह पहुँचाया है सरकार तक और आला अधिकारियों तक कि इसको कम से कम अढ़ाई सौ से तीन सौ रुपये तक कर दिया जाए, जिससे एक एक स्तर का पैसा उनको मिल पाएगा, आर्थिक लाभ मिल पाएगा, जिससे कि वो रुकेंगे भी, पलायन नहीं करेंगे और एक स्तर पर अपने पंचायत अपने गांव में जो है काम भी कर सकेंगे। चलिए, दौरा आप लगातार कर रहे हैं, क्या आठों पंचायत हो गया दौरा?
भैया मैं तो पहले भी कह चुका हूँ कि हम तीन सौ पैंसठ दिन, जिस दिन हम जिला पार्षद नहीं थे उस दिन भी हम तीन सौ पैंसठ दिन घूमते रहते हैं, सुख दुख शादी ब्याह मरनी हरनी जीनी।
देखिए, आप तीन सौ पैंसठ दिन में समाज सेवा और सुख दुख में शामिल होते हैं।
हाँ, सब।
अब तीन सौ पैंसठ दिन के बाद ये जो तीन महीना मिला है ये चुनाव के लिए मिला है, तो इस तीन महीना में क्या कर रहे हैं ये बताइए।
देखिए, तीन महीना में हम हैं, सब लोग जानते हैं कि सुधीर जी चुनाव लड़ेंगे। सब लोग एक बार सबसे रूबरू हो लिए हैं कि हम चुनाव लड़ रहे हैं। अब जब हम नॉमिनेशन करेंगे तेईस से उनतीस तारीख तक अक्टूबर में होने वाली है नौवां चरण में, उसके बाद जो भी हमारा जो चुनाव चिन्ह मिलेंगे हम उस पर यहाँ ला के हम अपने कार्यकर्ताओं से अपने द्वारे हम यहाँ पर आके जनता को अवगत करा देंगे कि चुनाव चिन्ह मेरा ये है। और लोग पहले से मन बनाए हुए हैं कि सुधीर जी को हमको आगे भेजाना है, आगे बढ़ाना है। बहुत सारे लोग जिला पार्षद हैं, बहुत सारे लोग जिला पार्षद चुन के जाएंगे तो सिर्फ जिला पार्षद रहेंगे और हमारा उद्देश्य आगे का रहता है। हम जब भी कोई राजनीति किया, हमने दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे से मैं भारतीय जनता पार्टी में रहा और विभिन्न दायित्वों पर रहा और प्रदेश के प्रदेश के उपाध्यक्ष और प्रभारी तक रहा, लेकिन 2016 में मैंने पार्टी के खिलाफ मैंने बिगुल फूंका और 2020 में मैं निर्दलीय चुनाव भी हम फतुहा विधानसभा से हम लड़े हैं।
विधानसभा चुनाव?
हाँ, विधानसभा चुनाव लड़े हैं। भारतीय जनता पार्टी जो है रातों रात जो है, अभी सत्येंद्र सिंह जो लड़े लोच भारतीय जनता पार्टी से, वो लोजपा के थे, तो लोजपा से गए और लोजपा से आधा घंटा भी नहीं लगा और वो जो है टिकट भारतीय जनता पार्टी से ले लिए। तो ये ऐसा नहीं तो हमने कहा कि यहाँ पर नीति और न्याय सही नहीं है, हम बस जनता के बीच रहते हैं, जनता के बीच हम करेंगे, हम पार्टी के लिए काम कर सकते हैं तो हम जनता के लिए काम करके हम विधायक क्यों नहीं बन सकते हैं।
एक नौ आठ पंचायत है, आठों पंचायत में हम अब सरकारी भवनों पे बात करते हैं कि जो सामुदायिक भवन है, स्वास्थ्य केंद्र है, प्लस टू स्कूल है, इन सबों की स्थिति क्या है और यदि इसकी भी स्थिति सही नहीं है तो इसको कैसे दूर करेंगे आप?
देखिए, अब जब ये बात कहिएगा तो यहाँ पर देखिए हमारे मोमिनपुर पंचायत के बुद्धू चौक गांव में यह हाई स्कूल हो गया है और यहाँ पर देखिए अभी तक जो है शिक्षा विभाग का जो है जिला शिक्षा पदाधिकारी या प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी अभी तक कोई ध्यान नहीं है। यह बिल्डिंग चकाचक होना चाहिए, यहाँ एडमिशन हो रहा है, यहाँ ये हो रहा है, मास्टर की कमी है। कई कई बार मैंने जिला परिषद के बैठक में मैंने सवाल किया कि फतुहा प्रखंड फतुहा प्रखंड के अंतर्गत में चार हाई स्कूल हो गया है, उसमें जो है शिक्षक भेजा जाए ताकि जो है हमारे जो स्टूडेंट हैं, जो छात्र छात्राएँ हैं, जिसको फतुहा नहीं जाना पड़े, यहाँ पर पढ़ाई मिल सके। हमने मांग किया है, लेकिन अभी तक जो है शायद जो है इसको पूरा किया है, नहीं किया है।
समस्या जो कि सरकार की योजनाएँ लगता है कि सही ढंग से काम नहीं कर
अब देखिए सरकार का योजना, अब सरकार और हमने कह दिया कि देखिए इस सरकार में, नीतीश जी के सरकार में जो है ना अफसरशाही ज़्यादा है। आप चले जाइए म्यूटेशन के सवाल पर आइए, किसान की बात करिए, म्यूटेशन के लिए जाइए तो चक्कर काटना पड़ेगा, सालों छः महीना काटना पड़ेगा। सुधार कर रहे सुधार कर रहे हैं लेकिन सुधार हो नहीं रहा है, ठीक है। स्टूडेंट को कहते हैं कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड बनवा दिया, बना दिया, कहाँ बन गया? सब वो अपना गार्जियन से मांगता ही है। कोई बैंक में जाइएगा लोन लेने के लिए तो लोन नहीं देगा। मेरा ही बेटा जब इंजीनियरिंग कर रहा था, जब हम फतुहा एसबीआई में गए, झा जी थे वहाँ पर मैनेजर थे, हमने कहा तो उस उनको पता चल गया कि यहाँ कुछ लेन देन वाला काम नहीं चलेगा। तो उन्होंने कहा कि आप राजनीति करते हैं, हम आपको हम नहीं दे सकते हैं, इसलिए कि हमसे उनको कुछ बनता नहीं, माल मटेरियल देना जो लेन देन रहता वो बनता नहीं। तो उन्होंने सीधे सीधे कहा दिया, अब वो मैनेजर साहब नहीं हैं। ये लगभग कहानी 2013-14 की कहानी है। तो जब मेरा बच्चा के नहीं और जब जानकारी हो गया कि राजनीति करते हैं, यहाँ देंगे तो यहाँ हल्ला हो जाएगा, बवाल हो जाएगा, इसीलिए जो है
एक संदेश हमारे माध्यम से अपने जनता को।
हम संदेश देना चाहते हैं कि हम विकास किए हैं, कंधा से कंधा मिला के हम चले हैं, आप लोग के साथ रहे हैं और रहेंगे भी। इसलिए हम जनता को कहना चाहते हैं कि आप इतना अपार मत से आप हमें जिताइए, ताकि जो हमें पार्टी के जो छोड़ना पड़ा है उनको भी तमाचा लगे कि सुधीर यादव को जो है जनता अपार मत के साथ जो है यहाँ जिला परिषद भेजे हैं। और तब फिर जो है 2000 जो 25 में होने वाला है, हम विधानसभा के फिर जो है तैयारी में लगेंगे। और ये अंतिम जो है अभी यहाँ पर जनता भी हैं, या जिला परिषद का चुनाव मेरा या जिला परिषद का अंतिम चुनाव होगा। और हम परिवारवाद में, हम परिवारवाद में, हम बेटा को, भाई को, भतीजा को, हम जब तक जिंदा रहेंगे हम परिवार बाद में नहीं लाएंगे, हम राजनीति में नहीं लाएंगे, हम मुखिया का चुनाव नहीं लड़वाएंगे, हम जिला परिषद का चुनाव लड़वा नहीं लड़वाएंगे, विधायक का चुनाव नहीं लड़वाएंगे, हम परिवार बाद में हम नहीं रहेंगे।
चलिए, तो अभी आपने सुना वर्तमान जिला परिषद सुधीर कुमार यादव जी को, जो फतुहा दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र से आते हैं, जो क्षेत्र नंबर चौंतीस है। और अभी इन्होंने हमारे साथ बात करते हुए सारे चीज़ों पे बात की है, कैसे जनता के बीच जा रहे हैं, कौन दावे वादे पेश कर रहे हैं, कौन सा अपने योजनाओं को बता रहे हैं, कैसे काम को पूरा किए हैं, क्या कमी रह गई है, क्या पूरा किए हैं। सरकार हमारे माध्यम से सरकार तक भी अपनी कमियों को बता रहे हैं और अपने मुद्दों को भी बता रहे हैं कि किस तरह से इसको पूरा किया जाए। ये बातें तो हैं, पर अब जनता तय करती है कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। इसके लिए जनता मत अपने मताधिकार का प्रयोग करती है और उसके माध्यम से जो है ये तय करती है कि कौन जिला परिषद होंगे, कौन मुखिया जीत के आएंगे, कौन मुखिया जीत के नहीं आएंगे। इस ये अब आने वाला समय ही बताएगा। आप देख रहे हैं NATION24. नमस्कार।